Hello friends, welcome to SK creativity. तो फ्रेंड्स, आज हम डिज़ाइनिंग करके एक pouch बनाएंगे, makeup pouch बनाएंगे। तो बिल्कुल प्लेन कपड़े से मैं बनाऊंगी और बीच में इसके कौन सा मैं मटेरियल डालूंगी आप वीडियो में पूरा देखना। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को आपने लाइक ज़रूर कर दिया करें, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को भी subscribe कर लेना। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कौन सा फैब्रिक मैंने लिया है। ये देखिए, दो पीस मैंने कट कर लिए हैं। चंदेरी चंदेरी फैब्रिक है ये, काफ़ी पतला होता है, तो नीचे मैं लाइनिंग भी लगाऊंगी। और इसके बीच में फोम की जगह पे मैं ये बोरी डालूंगी, जो एक प्लास्टिक की बोरी होती है, तो बोरी डालेंगे इसके बीच में। काफ़ी पतला है ये, देखिए, अगर ऐसे लगाऊंगी ना तो नीचे से सब दिखेगा। तो इसके नीचे पहले मैं लाइनिंग लगा लूँगी। ये एक कुर्ती थी मेरी जिसके बीच में से मैंने ये कपड़ा निकाला है। तो चंदेरी फैब्रिक था, उसका आगे वाला पार्ट अभी बचा है, तो उसको भी, उसका भी मैं बाद में कुछ बनाऊंगी। तो ये देखिए, लाइनिंग पहले रख लेनी है नीचे, और सबसे नीचे मैंने बोरी रखी है। एक लाइनिंग फिर बाद में और लगाएंगे हम। ये जो लाइनिंग हमने लगाई है ना, इसलिए लगाई ताकि नीचे से बोरी जो हमारी ना दिखे, जो हमने बोरी रखी है नीचे। अब ये लेस लूँगी, लेस के साथ मैं इसको थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी। लेस के साथ प्लेन है ना, तो काफ़ी सुंदर इसका आएगा। किसी भी तरह से आप लेस को लगा सकते हो अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। तो ये लेस मेरी ना काफ़ी पुरानी पड़ी हुई है। आ, ये देखो, डबल मैं इस पर सिलाई लगाऊंगी दोनों साइड पे। सीक्वेंस वाली लेस है, काफ़ी पुरानी, काफ़ी पहले की ये मेरे पास पड़ी है। आ, अभी दो साल से मैंने बुटीक छोड़ दी है ना, काफ़ी साल, पच्चीस साल हो गए थे मुझे बुटीक चलाते हुए। लेकिन अब मैंने बुटीक का काम जो है ना घर पे ही कर लिया है। पहले मार्केट में थी तो जब ये लॉकडाउन वगैरह हुआ था ना, कोरोना काल में मैंने छोड़ दिया था बुटीक का। तो तब से अभी कई बहुत सारा मटेरियल जो है मेरे पास पड़ा है। तो अभी जब मैं मैं कोई यूट्यूब पे कोई चीज़ बनाती हूँ तो वो लेस वगैरह मेरी जो है अभी काम में आ जाती है। अभी मैंने बुटीक का काम छोड़ दिया है, बहुत काम कर दिया है। पहले तो मार्केट में थी, तो अभी मुझे ना ये शौक़ था कि मैं यूट्यूब पे आऊँ और यूट्यूब पे सिखाऊँ सबको जो मुझे आता है। तो इसीलिए मैंने बुटीक छोड़ दिया। और थोड़ा सा मेरी जो था ना प्रॉब्लम थी, हेल्थ इशू था, इसीलिए मैंने बुटीक को छोड़ दिया था। लेकिन अब मैं थोड़ा घर पे थोड़ा बहुत काम जो है कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ऐसे ही सारी लेस जो है मैं अटैच कर लूँगी। तो ये देखिए, दोनों पीस जो है मैंने रेडी कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, मैं ना बुटीक से हटके थोड़ा सा काम करना चाहती थी, इसीलिए यूट्यूब पे मैंने अभी ये जो मैं बना रही हूँ ना, ये मुझे अच्छा लगता है। अभी देखो, साढ़े बारह इंच है चौड़ाई और नौ इंच इसकी नीचे हाइट है, ठीक है। तो ये देखो ऐसे बराबर करके रखूँगी ना, थोड़ा सा बड़ा छोटा आ रहा है ना, इसको अच्छे से मैं बराबर करके रख के और ऊपर वाली साइड पे ना जहाँ पे हमने ज़िप लगानी है, डेढ़ इंच का निशान मैंने लगाया है और तिरछा देखो ऐसे हमने कट करना है। ये देखिए तो दोनों पीसें जो है ना, दोनों को मैं ऐसे ही तिरछा ऊपर से कट कर लूँगी। ये देखिए ऐसी शेप आएगी। अब दूसरा जो पीस है उसको भी मैं ऐसे ही कट कर लूँगी सेम तरीके से। तो फ्रेंड्स आप कमेंट करके ज़रूर बता दिया करें कि आपको वीडियो कैसा लगा और अगर आपको कहीं पे समझ ना आए तो आप कमेंट करके मुझे बता दिया करें ज़रूर। मैं कोशिश करूँगी कि आसान से आसान तरीके से आपको समझाऊँ। अभी मैंने ये ज़िप ली है ना, तो ज़िप पुरानी पड़ी थी मेरे पास, इतनी लंबी थी ना, तो जि जो ये एक्स्ट्रा है उसको मैं कट कर लूँगी। जो सूट आते हैं ना लिफाफे में पैक होते हैं पॉलीथीन में, उनमें जिप लगी होती है, उसी का ये जिप पड़ी थी, तो वो जो पैकेट था वो तो ख़राब हो गया था ना, तो जिप को मैंने निकाल लिया था। मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ ना, जो भी मेरे पास कोई पुरानी चीज़ें होती हैं जिनका मटेरियल अच्छा होता है, ख़राब हो जाती है ना कोई चीज़, अगर कोई ज़िप वगैरह उसकी ठीक है तो उसको मैं हमेशा निकाल के रख लेती हूँ। अब हम इस पर लाइनिंग लगाएंगे। ज़िप को मैंने देखो एक साइड पे अटैच कर लिया है। अब देखो लाइनिंग ऐसे रखूँगी और जो ज़िप लगाते वक्त मैंने एक सिलाई लगाई थी ना, उसी सिलाई के ऊपर ही एक सिलाई और लगा दूँगी और लाइनिंग को अटैच कर लेंगे। तो ऐसी जो ये प्लास्टिक की बोरी है ना, ये आपको राशन की दुकान पे मिल जाएगी। इसके साथ क्या होगा कि bag हमारा बिल्कुल स्टेबल रहेगा, बिल्कुल भी मुड़ेगा नहीं। बहुत ही अच्छा ये देखो, एक तो फोम डालने का भी कोई झंझट नहीं, तो ऐसी कोई बोरी वेस्ट अगर आपके पास पड़ी हो ना तो आप यूज़ में लगा ला सकते हैं उसको। अब ऊपर से एक सिलाई और लगा दूंगी। तो ये सिलाई टॉप स्टिच जो हमने लगाना है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगाना है। तो एक साइड पे मैंने ज़िप को अटैच करके लाइनिंग को भी अटैच कर लिया है। अब दूसरी साइड पे भी मैं ज़िप को जो दूसरा पीस है ना, ये देखो उल्टा करके रखूँगी ऐसे, ज़िप को उल्टा करके मैंने रखा है और सीधी सी हमने एक सिलाई बराबर करके एक सिलाई लगा देनी है। ये देखिए जो एक्स्ट्रा था ना उसको मैं थोड़ा सा मैंने फिनिश कर लिया। अब इस साइड पे भी मैं लाइनिंग लगा लूँगी, ऊपर से लाइनिंग ये देखिए ऐसे रखनी है लाइनिंग। और सिलाई देखो मैं नीचे वाली साइड से लगाती हूँ ना, इसीलिए लगाती हूँ ताकि जो सिलाई नीचे पहले लगी हुई है ना उसी सिलाई के ऊपर ही हमारी जो है सिलाई आ जाए।
अब एक सिलाई इसके ऊपर लगा लूँगी लाइनिंग के ऊपर, जो मार्जिन है ना नीचे वाली साइड उसको दबा के, और ऊपर से एक सिलाई जो मैंने टॉप स्टिच पहले दूसरे पीस पे लगाया था, ऐसे ही हमने दूसरे पीस पे भी ऊपर से एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो अब हमने क्या करना है, लाइनिंग जो है लगाई है, इसको चारों साइड से मैं बड़ा टांका करके इसको अटैच कर लूँगी। पूरी लाइनिंग को दोनों पीसें जो हैं उनकी लाइनिंग को अटैच करके, और जो एक्स्ट्रा था ना इसका कपड़ा वो मैंने कट कर दिया। अभी देखो कितना अच्छा फिनिशिंग के साथ हमारा ये जिप लग के तैयार हो गई। अब मैंने एक लूप बनाया है, ये देखो, तो ये जिप के ऊपर हमने रखना है और अंदर वाली साइड को रख के और यहाँ से लूप को पहले हम अटैच कर लेंगे, बाद में फिर इसको स्टिच करेंगे। तो ये देखिए जिप के ऊपर ना हमने धीरे धीरे से मशीन को चलाना है, कई बार क्या होता है ना सुई भी टूट जाती है। तो ये देखिए अब बराबर करके रख के, ये देखो यहाँ से बराबर करके और तीनों साइड से हमने इसको स्टिच कर लेना है बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो ऐसे जो पाउच होते हैं ना, organizer होते हैं, काफ़ी सारे आप छोटे या बड़े साइज़ के बना के रख सकते हैं। तो ये मैं makeup pouch बना रही हूँ, काफ़ी थोड़ा सा मैंने ना बड़े साइज़ का बनाया है ताकि इसमें जो बड़ा सामान होता है ना, हमारा मेकअप का कोई सामान होता है, परफ्यूम वगैरह या जो कोई भी सामान जो भी आपका होता है वो आप इसमें रख सकते हैं और काफ़ी सारा सामान इसमें आ जाएगा। तो मैं आपको डाल के दिखाऊंगी सामान कि कितना इसमें सामान जो है आ जाएगा। तो नाप भी मैंने आपको बता दिया कि कितनी मैंने इसकी लंबाई और चौड़ाई रखी है, तो उसी हिसाब से आप बड़ा या छोटा जो है बना सकते हो। अब नीचे हमने इसका बेस बनाना है, बॉक्स बनाने हैं। तो बॉक्स मैं बना रही हूँ यहाँ पे दो बाई दो के। दो बाई दो के बॉक्स बनाएंगे तो काफ़ी खुला बनेगा और स्पेस इसकी जो है अच्छी आ जाएगी नीचे से। हाँ, और हाँ, किसी मेरे व्यूवर्स ने पूछा था कि ये बॉक्स बनाना क्यों बनाते हैं, ये जो बॉक्स बनाते हैं इनका क्या फ़ायदा होता है। तो फ्रेंड्स ये जो हम नीचे वाली साइड ये बॉक्स बनाते हैं ना, इसके साथ क्या होता है, जो भी हम bag बना रहे हैं ना उसकी स्पेस जो है काफ़ी खुली हो जाती है और ब्रॉडनेस बढ़ जाती है, चौड़ा हो जाता है bag. जो भी हम bag या पाउच बना रहे हैं ना, इसके साथ इसकी चौड़ाई बढ़ जाती है और ज़्यादा सामान इसमें हम जो है रख सकते हैं। तो इसीलिए ये बेस जो है बनाना होता है। अगर आप ऐसे स्टिच कर दोगे ना तो बिल्कुल बंद बंद सा रहेगा और इसमें ज़्यादा जो है सामान आप रह, नहीं रख सकते और स्पेस नहीं बनेगी इस पर। तो इसीलिए जो है ये बॉक्स नीचे वाली साइड जो है बॉक्स बेस में बनाए जाते हैं। तो आप देखो ये बॉक्स जो हमने बनाए हैं बराबर करके हमने पकड़ के, ये देखिए एक साइड को ही रखना है मार्जिन, जैसे दूसरी साइड को हमने रखा था ना उस साइड को ही हमने इसको रखना है पूरा अच्छे से बराबर करके, और हमने यहाँ पे सिलाई लगा देनी है।
तो ये जो makeup pouch मैंने बनाया है, इसमें आपको ज़्यादा कपड़ा नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा कपड़ा चाहिए। ये देखिए, अब जो इसके धागे वगैरह हैं उनको मैं निकाल लेती हूँ, फिनिश कर लेती हूँ, फिर सीधा करके आपको दिखाती हूँ। देखो अब कितना चौड़ा हो गया ना इसका बेस नीचे से। अब सीधा करके आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये जो मैंने इसमें प्लास्टिक की बोरी डाली ना, उसके साथ इसका लुक बहुत ही अच्छा आया और बिल्कुल भी जैसे मुड़ जाता है ना, तो बिल्कुल भी ये मुड़ेगा नहीं। जैसे हम फोम डालते हैं ना, उसके साथ भी बिल्कुल bag इतना स्टेबल नहीं रहता, अगर थोड़ी पतली फोम हो तो। और रबड़ शीट अगर आपके पास नहीं है तो आप ये ऐसी ही बोरी जो है, राइस bag या आटे वाले जो आते हैं ना एक bag, वो भी आप इसमें डाल सकते हो। तो ये बोरियां जब भी कोई आती है ना आपके पास, तो ऐसी बोरी को आप संभाल के रखिए। ये अगर आप DIY कोई भी प्रोजेक्ट बनाते हो तो आपके बहुत ही काम आने वाली ही ऐसे काम आने वाली है ऐसी बोरियां जो होती हैं। तो ये देखिए bag का लुक देखो फाइनल कितना प्यारा हमारा ये पाउच बना है, बहुत ही सुंदर लगा। देखो कलर भी इसका बहुत प्यारा है और जो हमने इस पर लेस लगाई है ना, वो भी काफ़ी सुंदर लगी है। ये देखिए तो कितना खुला बना है बीच में से। अभी मैं आपको सामान डाल के दिखाती हूँ कितना सारा जो है इसमें सामान आ जाएगा। नीचे से भी इसका बेस जो है काफ़ी सुंदर बना है और बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये पाउच बन के रेडी हुआ है। तो कितना सारा सामान जो है हम इसमें रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने बताना ज़रूर कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो इतना सामान देखो मैंने डाल लिया ना, अभी छोटा मोटा और भी सामान इसमें आ जाएगा, जैसे आपकी कोई लिपस्टिक वगैरह या नेल पेंट वगैरह, और भी इसमें सामान आ जाएगा। तो देखा ना आपने कितना यूज़फुल हमारा ये पाउच बना है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.